मैं खड़ा हो इस समय यह जो मेरे पीछे बह रही है बह रहा है यह नदी नहीं है सातियों यह नजफगर्ड ड्रेन है एक नाला है जो जहरीले पानी का है जहरीले वेश्ट का है जो पूरे यह नजफगर्ड ड्रेन में पीछे दो दो ड्रेन मिलती है और तब आ करके यह यहां मिल रही है और यहां से यह पूरा जहर का नाला यह जमुनाजी में मिल रहा है सामने सिगनेचर ब्रिज है आप सो यह देख देख इसको एक्सोज कर सको आप देखिए, यह वजीराबद ब्रिज है, वो देखिए सामने वजीराबाद ब्रिज है औरोस्म देखी और उस वजीराबाद के उदर PG& पूरा साफु पानी है, जहां में कल खळा होकर के दिखाрах था और उसके ओपर हड़ीणा से पानी आ रहा है वहां से पानी साफ आता है और ये नजवगर्ड का नाला ये सीधे जवुला मैया को प्रदूसित कर देता है सतर परसेंट प्रदूसर का कारण ये नाला और इस पे कभी आस्ते करविंद केज्रिवाल जी न तो बयान दिये है न यहां कभी देखने आए है और मैं मुद्दा आज ही नहीं उठा रहा हूं ये मैं लगातार पिछले पांच-छे सालों से कर रहा हूं सांसत बढने के बाद और ये हमारी लोग सभाव मेरे हैं मेरा सिर्फ इतना उद्यश्य है कि अरविंद केज्रिवाल जी मीडिया की आखों पे पट्टी लगाना बंद करो दिल्ली की जंता की आखों पे पट्टी लगाना बंद करो सच को स्विकार करो आप यही जहरीला पानी है जिसके कारण दिल्ली के लोगों को चर्म रोग हो रहे हैं यही जहरीला पानी है जो जमला जी में जाने से दिल्ली के लोगों के बाल जड़ जा रहे हैं यही जह इसका दोस हर्याणा को देते हैं, इधर तिमार पूर है, आगे पूरी घिल्ली बसी हुई है, नजब कर देदे वहां से आ रहा है, आप इसको हर्याणा का दोस दे देते हैं, जिम्मेदारी का प्रदर्शन करें, और मैं ये मैं इलेक्ट्रोनिक मीडिया के लिए बना रहा हू कि आप लोग सच्चाई को देखें और इसका इतना फ्रेसर होना चाहिए इस सरकार पर कि अभी ये सरकार जूट न बोल सकें, आमादमी पाती की दिल्ली की सरकार और पूरे देश के लोगों को पता चले, उतर अखंड को पता चले, गोवा को पता चले, उतर प्रदेश को पता चले, पंजाब को पता चले कि इस व्यक्ति के शाषन का सच क्या है? अर्विंद केज्वीवाल के सच का सच क्या है? मैं यह भी बताना चाहता हूं कि इसको ठीक करना संभव नहीं है. इसी को मैं बोलता हूं यह नाला, पैरलन एक नाला जमनाजी में इसको नजी से किन सारे कर दो और इसको प्रीप करो आसान है तो मैं मनोज टिवारी उत्तर पुर्वी दिल्ली का सांसद में पूरे दिल्ली के पूरे देश के लोगों को ये द्रिश्च दिखा रहा हूं अर्विंद केजरिवाल एक्सपोज हो चुके हैं वो मीडिया के सामने भी जनता के सामने नंगे हो चुके हैं और इसके लिए कड़ा पनिस्मेंट भी बनता है जो मान्य सुप्रीम कोर्ट को सुव मोटो लेना चाहिए